कि युज्यू को शियर्द को नमस्कार राजबर्तक चैनल में आप सवी का स्वागत तें आप देख रहे हैं राजबर्तक, हम आपको खबर बता दें कि जिला वारांसी की खबर है, जिला वारांसी निवू, पहाडिया थाना सारनात की खबर है, explicar संगाज की बेटी जो दिसके उपर दुसकर्म का मामला है उसका नाम हम जरूर बता सकते हैं राहुर राजबर बता है जरा पुत्र सोपाल राजबर वो भी दाओं का ही लड़का है हम बता दें कि लड़की के बाप का आरोप है कि वह लड़की को बाला फुसला कर लेकर गया था और एक तीन बज़े रात की घटना है उससे में जब आवाज आई तो लड़की वाले का आरोप है कि परजनों को बुला कर उस लड़के वालों को समझाया गया लड़के वाले के परजनों को भी समझाय गया कि दुबारा ऐसी घटना ना करो लेकिन राहुल ने क्या किया कि लड़की को भगा कर ही लेकर चला गया हम आपको बता दें कि राहुल ने लड़की को भगा कर लेकर चला गया इसके बाद लड़की वालों ने मुकदमा दर्ज कराने के लिए अस्थानी थाना सारनाथ पहुचे जहां पर धारा 363, 366 IPC यहां 7 बटा 8, 101 के तत मुकदमा कायम हुआ है हम आपको बता दें कि लड़की वालों ने मुकदमा भी दर्ज करा दिया है लड़की वाले के उपर बहुत बड़ी घटना हो गई है हम बता दें सारनाथ की घटना है राजवर समाच की बेटी के साथ दुषकर्म का माम आपको बता दें कि लड़की वाला का रोप है कि जल्द भारतिय समाग पारटी के राष्टिय महफ सचीव और पुर्व राज्य मंत्री माननी अर्विंद राजभर जी ने भी एकसर में आचुके हैं उन्हें तूट के मादम से जल्द से जल्द कारवाई करने की मांग किया है माँपको बता थे हैं कि लड़की का फोटो वीडियो मांग समान को देखते हुए यह वीडियो नहीं दिखाया जा रहा है नाए फोटो दिखाया जा रहा है क्योंकि समान की बात है और अभी लड़की का साधी विवार नहीं हुआ इस पर आने वाला समय में दिख्कत आ सकती है हम आपको बताते हैं एक लिए खबर जिला बलिया से आ रही है जिला बलिया के वाड़ नमर 32 के विभीन गाओं के नोज़वानों ने स्वेल्दे भारतिय समाज पार्टी के विचार धारा मानने उन प्रकास राजबर्टी की लड़ाई और मजबूत करने के लिए सुघल्दय भार्तिय समाज पर्टी की सद्था ग्रण कि अब आप सभी यह आओं वायों को तो यहीज, भार्तिय समाज पर्टी में, भाउत स्वागत करते हैं, राजबर्तक चैनल से आप इसे खबरों के लिए देखते हैं राजबर्तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो का लाइब करें ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें ज्येश्वी दिए